Hello friends, welcome to online classes. देखिए आज का जो टॉपिक है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे डेफिनेटली एग्जाम में एक से दो क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आज का हमारा टॉपिक है भारत की प्रसिद्ध चित्रकला और मूर्तिकला, इसके बारे में यहाँ पे बात करने वाले हैं और इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं उन सभी को इस वीडियो में कवर किया गया है। तो फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक देखिएगा ताकि आपका कोई भी क्वेश्चन मिस ना हो। और देखिए जिस किसी क्वेश्चन का आंसर आता है कमेंट करके आंसर जरूर बता सकते हैं। यहाँ देखिए पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं सेशन को। पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है कि चित्रकला की मुगल शैली का प्रारंभ किसने किया था। तो चित्रकला की मुगल शैली के बारे में बात करें तो इसका प्रारंभ किया गया था हुमायूं के द्वारा। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखिए आपसे पूछा गया है कि उस्ताद मंसूर खान किस मुगल शासक के शासनकाल के प्रसिद्ध चित्रकार थे। देखो यहाँ से दो क्वेश्चन तैयार होते हैं। पहला क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाए कि उस्ताद मंसूर खान कौन थे तो आप कहोगे चित्रकार थे। अब आपसे पूछा कि किस मुगल शासक के शासनकाल के ये चित्रकार थे, तो ये थे जहांगीर के टाइम के थे, तो आंसर हो जाएगा जहांगीर, ऑप्शन बी के साथ हम जा रहे हैं। नेक्स्ट देखिए किस मुगल शासक को चित्रकला का महान पारखी कहा जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो देखो यहाँ पे बात करें जहांगीर की, तो जहांगीर को देखो कहते हैं कि जो पेंटिंग्स वगैरह इनका बहुत ज़्यादा शौक था और जो जहांगीर है इन्हीं को चित्रकला का महान पारखी कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए आपसे पूछा है कि मुगल शासक के विश्व प्रसिद्ध चित्र बैलगाड़ी का चित्रण किसने किया था। क्या बात हो रही है, देखो मुगल शैली का है ये विश्व प्रसिद्ध चित्र जिसका नाम है बैलगाड़ी का चित्रण। इसके बारे में बताना है किसने किया था, तो ये किया गया था अबुल हसन के द्वारा किया गया था। आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट देखिए मुगल चित्रकला शैली की विशेषता आपको बतानी है क्या है। तो मुगल चित्रकला शैली की अगर हम बात करें तो इसकी विशेषता होती है ये युद्ध दृश्य है, पशु पक्षी और प्राकृतिक दृश्य है और दरबारी चित्रण। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। यहाँ देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है मुगल काल में मंसूर था एक महान, मतलब कि यहाँ पे मंसूर के बारे में पूछा है कौन था। तो देखो आपका टॉपिक क्या है भाई, चित्रकला और आ, मतलब कि चित्रकला और मूर्तिकार, तो आंसर तो इजीली पता चल जाना चाहिए, आंसर होगा चित्रकार, ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखिए कांगड़ा चित्रकला शैली का संबंध किस राज्य से है। Very very important. Rajasthan, Himachal Pradesh, Jammu Kashmir या फिर पंजाब। तो आंसर होगा हिमाचल प्रदेश, ऑप्शन बी के साथ हम जा रहे हैं। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, गुजराती चित्रकला शैली किस प्रकार के चित्रों का प्रधानता रहती है। आपको बताना है जो गुजराती चित्रकला शैली है इसमें बताना है इसके अंदर कि किस प्रकार के चित्रों की प्रधानता रहती है। तो इसमें रहते हैं प्राकृतिक रचनाओं का, तो आपका आंसर होगा ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, केरल के यहाँ पे बोला है कि भाई रवि वर्मा के बारे में बोला है किसके लिए प्रसिद्ध थे, तो भाई ये एक प्रसिद्ध चित्रकार थे। कई बार पूछ लिया जाता है कि रवि वर्मा जो मतलब कहाँ के चित्रकार है, फेमस प्रसिद्ध चित्रकार, तो ये केरल के हैं। केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम। नेक्स्ट देखिए नंदलाल बोस ने किस क्षेत्र में ख्याति अर्जित की? नंदलाल बोस की बात हो रही है तो इन्होंने चित्रकला में ख्याति प्राप्त की है, तो आंसर हो जाएगा चित्रकला। नेक्स्ट देखिए, मुगलकालीन शासकों में किस शासक का काल को, मतलब कौन से शासक है जिनके काल को चित्रकारी का स्वर्णकाल कहा जाता है? तो देखो यहाँ पे बात करें हम जहांगीर की, फ्रेंड्स जहांगीर राइट आंसर है। जहांगीर जो है इसके काल को चित्रकारी का स्वर्णकाल कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, औरत नामक चित्र का चित्रांकन किसने किया था? ऑप्शंस देखिए, चार ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो यहाँ बात करें एक चित्र की जिसका नाम औरत नामक चित्र का चित्रांकन किया गया था रविन्द्रनाथ ठाकुर के द्वारा किया गया था। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अब यहाँ पे एक और चित्र का नाम दे रखा है काला चांद, तो आपको बताना है काला चांद नामक चित्र का चित्रांकन किसने किया था? तो फ्रेंड्स काला चांद नाम का जो चित्र है इसका चित्रांकन किया गया था सतीश गुलजार के द्वारा। ऑप्शन डी राइट आंसर है। नेक्स्ट, बाघ गुफाएं किसके लिए प्रसिद्ध है? बाघ गुफाएं, तो बाघ गुफाओं की बात करें तो चित्रकला के लिए काफी प्रसिद्ध है, तो आपका आंसर होगा ऑप्शन बी। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अमृत शेरगिल किस रूप में प्रसिद्ध हुई? अमृता शेरगिल के बारे में पूछा है, तो अमृता शेरगिल की बात करें तो ये एक प्रसिद्ध चित्रकार है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा चित्रकार। नेक्स्ट देखिए, इस क्वेश्चन को सबसे पहले तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कीजिए, बहुत बार पूछा गया है क्वेश्चन, रेलवे, SSC, Police, Patwar, इन आरएस, इनमें बहुत बार पूछा जा चुका है। आपसे पूछे एक चित्रकला का नाम दे रखा है और क्या नाम दे रखा है, मधुबनी शैली। आपको बताना है कि भारत के किस राज्य की प्रचलित है ये। तो मधुबनी शैली की बात करें तो भारत के बिहार राज्य में प्रसिद्ध है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी बिहार। नेक्स्ट देखिए, एम एफ हुसैन क्या है, मतलब कि इनका बताना भी किससे रिलेटेड है। तो एम एस हुसैन की बात करें तो एक प्रसिद्ध चित्रकार है, तो आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखिए, आपसे पूछा तीन संगीतक किसकी प्रसिद्ध पेंटिंग है। तीन संगीतक के बारे में बात कर रहे हैं, किसकी प्रसिद्ध पेंटिंग है, तो ये है पिकासो की। आंसर हो जाएगा पिकासो। यहाँ देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विख्यात चित्रकारी जिसका नाम यहाँ पे दिया हुआ है द लास्ट जजमेंट, इसके बारे में बताना है किस चित्रकार की है, तो ये है एंजलो की है। किसकी है? एंजलो, ऑप्शन बी के साथ हम जा रहे हैं। नेक्स्ट देखिए, मोनालिसा का प्रसिद्ध चित्र किसने बनाया था? बात हो रही है मोनालिसा के प्रसिद्ध चित्र के बारे में बात हो रही है, तो मोनालिसा का जो प्रसिद्ध चित्र है ये बनाया गया था लियोनार्डो द विंची के द्वारा, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी राइट आंसर है इसका। यहाँ देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, उस्ताद मंसूर खान किस मुगल से, मुगल शासक के शासनकाल के प्रसिद्ध चित्रकार थे?
तो ये थे जहांगीर के शासनकाल के, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जहांगीर। नेक्स्ट देखिए, चित्रकारी किसके शासनकाल के दौरान उच्चतम स्तर पर पहुंची? चित्रकारी की बात करें तो जहांगीर के शासनकाल में ये बहुत उच्चतर स्तर पर पहुंची, तो आंसर होगा जहांगीर। नेक्स्ट देखिए, जैमिनी राय ने कला के किस क्षेत्र का में नाम कमाया? जैमिनी रॉय की बात हो रही है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे जैमिनी रॉय की बात करें तो इन्होंने चित्रकला में चित्रकला में नाम कमाया, आंसर होगा चित्रकला। पश्चिमी बंगाल में फर्शों पर चित्रकारी का कौन सा रूप प्रसिद्ध है? पश्चिम बंगाल की बात करें, वेस्ट बंगाल की, तो इसमें फर्शों पर चित्रकारी का कौन सा रूप प्रसिद्ध है? अल्पना, आंसर होगा ऑप्शन बी। यहाँ देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने पेंटिंग की शुरुआत फिल्मी पोस्टरों से की थी? पेंटिंग की शुरुआत तो ये की थी एम एफ हुसैन ने की थी, तो आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखिए, कौन सा मुगल शासक चित्रकारों का सबसे बड़ा संरक्षक है? बता चुकी हूँ, जहांगीर आंसर होगा इस क्वेश्चन का, जहांगीर। अब देखिए फ्रेंड्स, वीडियो देखने से फायदा क्या होगा, काफी कम टाइम में आपका रिवीजन हो जाएगा, साथ ही साथ इस टॉपिक के सारे क्वेश्चन है वो कवर हो रहे हैं यहाँ पे। जिस क्वेश्चन का आंसर आता है कमेंट करके आंसर जरूर आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है स्क्रीन पे, मुगल चित्रकला किसके राज्यकाल में अपनी पराकाष्ठा पर पहुंची? तो ये बताया था, देखो यहाँ पे देखो पिछला क्वेश्चन देखिए एक बार, चाहे क्वेश्चन को इस तरह से पूछे और चाहे क्वेश्चन को ये देखिए इस तरह से पूछे, आंसर सेम रहेगा क्योंकि बात एक ही है, तो जहांगीर आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, बनी ढनी किस चित्र शैली से संबंधित है? बनी ढनी के बारे में पूछा है, बनी ढनी की बात करें तो किशनगढ़ शैली से संबंधित है, आंसर होगा ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट, चित्रकला की मुगल कला भारतीय लघु चित्रकला की रीढ़ है, निम्नलिखित में से किस कला पर मुगल चित्रकला का प्रभाव नहीं पड़ा? पहाड़ी, राजस्थानी, कांगड़ा या फिर कालीघाट? तो आंसर हो जाएगा कालीघाट। नेक्स्ट देखिए, राजस्थानी विचारधारा की चित्रकला का आरंभिक मुख्य केंद्र बताइए। बीकानेर, जयपुर, बूंदी, जैसलमेर। आंसर हो जाएगा बूंदी, ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखिए, राजस्थान के प्रसिद्ध ब्लू पोट्री की दस्तकारी का उद्भव कहाँ से हुआ? कश्मीर से, पारसिया से, अफगानिस्तान से, सिंध से। तो ये हुआ पर्शिया, आंसर होगा ऑप्शन बी। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मोनालिसा क्या है? तो देखो मोनालिसा के बारे में अभी हमने बताया था, ये एक चित्र है, चित्र का नाम है, काफी प्रसिद्ध चित्र है, तो आपका आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट, पिछवाई कलाकृतियों में बने चित्र उद्धृत किए गए हैं, किससे किए गए हैं ये बताइए। तो फ्रेंड्स ये किए गए हैं भगवान कृष्ण के जीवन से, ऑप्शन सी के साथ हम जा रहे हैं, ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, भारत माता नामक प्रसिद्ध पेंटिंग के चित्रकार का नाम बताइए। भारत माता नामक प्रसिद्ध पेंटिंग के चित्रकार कौन थे? तो भारत माता चित्रकार की बात करें इस चित्र की, इस पेंटिंग की, तो इसके चित्रकार थे अविंद्रनाथ टैगोर।
नेक्स्ट देखिए, एक सेकेंड देखो यहाँ पे थोड़ा सा करेक्ट करना है, यहाँ पे रविन्द्रनाथ टैगोर होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, गांधार शैली की आ, ये मूर्ति कला में बुद्ध का सारनाथ में हुए प्रथम धर्मोपदेश में से संबंधित प्रवचन मुद्रा का नाम बताइए। तो इसका नाम है धर्म चक्र। तो ये तो आपको पता ही होगा, ऑप्शन सी राइट आंसर है, ऑप्शन सी। बौद्ध धर्म में देखो, जब बौद्ध धर्म वाला मैंने टॉपिक डाला हुआ भी है तो उसमें ये चीजें ऑलरेडी डिस्कस की हुई है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित गुफा चित्रों में से सबसे पुराने चित्र कौन से हैं, उनके नाम बताइए। सबसे पुराने चित्रों की बात हो रही है जो कि है एलोरा। आंसर हो जाएगा एलोरा। एलोरा अजंता की बात करें तो भाई महाराष्ट्र में, ये भी ध्यान रखना है, औरंगाबाद में। नेक्स्ट देखिए, मूर्तिकला की गांधार स्कूल शैली निम्न शैलियों में से किसका सम्मिश्रण था? अब यहाँ पे मूर्तिकला की गांधार स्कूल शैली की बात हो रही है तो आंसर हो जाएगा भारतीय और ग्रीक शैलियों का, तो आंसर होगा ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, अजंता गुफाओं में प्रसिद्ध दर्शाती है। अजंता गुफाओं में मूर्तियां जो है वो क्या दर्शाती है? तो अजंता गुफाओं की बात करें तो ये मूर्तियां दर्शाती हैं विभिन्न मुद्राओं में भगवान शिव को भी दर्शाती है, भगवान बुद्ध और उनका जीवन व्यक्त महा भगवान महावीर, तो इन सभी को दर्शाती है। तो फ्रेंड्स आंसर होगा ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, किसके शासनकाल में अजंता की गुफाएं निर्मित की गई? अजंता की गुफाएं, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है, इंपॉर्टेंट मार्क कीजिए। अजंता की गुफाओं की बात करें तो गुप्त के शासनकाल में निर्मित की गई थी, ऑप्शन ए। नेक्स्ट देखिए, अजंता चित्रकला का विषय वस्तु निम्न में से किससे संबंधित है? तो ये किससे संबंधित है? बौद्ध धर्म से संबंधित है फ्रेंड्स, बौद्ध धर्म राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। यहाँ देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी सभ्यताओं ने गांधार कला शैली की रचना में सहायता प्रदान की? गांधार कला शैली की बात करें तो इसकी रचनाओं में सहायता प्रदान की थी भारतीय एवं यूनानी, आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखिए, इनमें से कौन अकबर के दरबार में चित्रकार नहीं था? दसवंत, अब्दुस्सद, कल्याणदास या फिर बसावन। आंसर हो जाएगा Kalyandas, option C. Next, Nandlal Bose ने किस क्षेत्र में ख्याति अर्जित की? चित्रकला, लोककला, नृत्यकला, राजनीति। आंसर हो जाएगा चित्रकला, ऑप्शन ए। नेक्स्ट देखिए, प्रतिमा परक व्यक्तित्व अमृता शेरगिल। अब देखो अमृता शेरगिल की बात हो रही है, इनका जन्म स्थान बताना है, तो इनका जन्म स्थान हंगरी, ऑप्शन ए।
यहाँ देखिए friends, next question very very important, mark कीजिए। अजंता चित्रकारी में क्या निरूपित किया गया है? रामायण, महाभारत, जातक या फिर पंचतंत्र? तो देखो अजंता चित्रकारी की बात करें तो इसमें निरूपित किया गया है जातक, ऑप्शन सी राइट आंसर है, ऑप्शन सी कीजिएगा। नेक्स्ट देखिए, सुप्रसिद्ध पेंटर जिनका नाम है Raja Ravi Varma, very very important, किस रियासत से जुड़े हैं और कहाँ के प्रसिद्ध चित्रकार हैं? तो पहले तो ये मैं बता दूं केरल के हैं, और हाँ ये पूछा जाए कि भाई किस रियासत से जुड़े हैं तो ये जुड़े हैं त्रावणकोर से। नेक्स्ट, भारत में किस शिलाश्रय में सर्वाधिक चित्र प्राप्त हुए? तो किसमें हुए? तो ये भीमबेटका में सबसे ज्यादा प्राप्त हुए। आपका आंसर होगा option B Bhimbetka. Next question, Bhimbetka किसके लिए प्रसिद्ध है? भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध है ये बताइए फ्रेंड्स। भीमबेटका की बात करें तो गुफाओं की चित्र शैली के लिए प्रसिद्ध है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। <coughs> मशहूर पेंटिंग जिनका नाम है हंस दंपति, ये बताना है इसके चित्रकार कौन थे? मतलब पेंटिंग का नाम है, इस पेंटिंग का नाम है हंस दंपति, इसके चित्रकार का नाम पूछा है, पेंटर का नाम, तो इसका जो चित्रकार है राजा रवि वर्मा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट, सरन रानी को जिस क्षेत्र में ख्याति प्राप्त है उस क्षेत्र का नाम बताना है। सरन रानी की बात करें तो ये चित्रकार थे एक, तो राइट आंसर हो जाएगा चित्रकला। नेक्स्ट देखिए, आ चुका है क्वेश्चन आपके सामने, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। क्या पूछा गया है? प्रसिद्ध मीनाकारी थे ये थेवा कला का संबंध बताइए। थेवा कला का संबंध पूछा जा रहा है, तो थेवा कला का संबंध किससे? प्रतापगढ़ से। आंसर हो जाएगा प्रतापगढ़। प्रतापगढ़ की बात करें तो राजस्थान का ये तैतीसवां जिला है। नेक्स्ट देखिए, भारत की भारत की प्राचीन कला परंपराओं को पुनर्जित पुनर्जीवित करने के लिए Indian society of oriental art की स्थापना किसने की थी? ये की गई थी रविंद्रनाथ टैगोर। देखो यहाँ पे थोड़ा नाम गलत लिखा हुआ है तो इसको करेक्ट कर लीजिएगा। नेक्स्ट, माइकल एंजेलो और लियोनार्डो द विंची किस देश के विश्वविख्यात चित्रकार थे? इटली के थे, इटली। विश्वविख्यात चित्रकारी कुंवरनिका किसकी कृति है? तो ये किसकी कृति है? पिकासो की। पिकासो राइट आंसर है ऑप्शन ए। नेक्स्ट देखिए, लास्ट सफर एक प्रसिद्ध रिनेसेंस चित्रकारी किसकी श्रेष्ठ कृति है? तो फ्रेंड्स ये है लिया ये Leonardo da Vinci, Leonardo da Vinci option C के साथ हम जा रहे हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आ चुका है स्क्रीन पे, प्रसिद्ध चित्रकार पाब्लो पिकासो निम्नांकित में से क्या है? देखो एक चित्रकार का नाम दे रखा है पाब्लो पिकासो, तो ये भाई कहाँ के हैं, कहाँ के थे ये बताना है। स्पेनिश, स्पेनिश।
नेक्स्ट देखिए, दुष्यंत को प्रेम पत्र लिखती शकुंतला का चित्रण किसने किया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये किया गया था राजा रवि वर्मा, जो कि केरल के प्रसिद्ध चित्रकार हैं। तो आंसर पता चल चुका है आपको। तो नेक्स्ट देखते हैं, ये देखिए आ चुका है next question, elephants bathing in green pool, इसके बताना है कि निम्नलिखित में से किस चित्रकार की चर्चित कृति है। Elephants bathing in green pool की बात करें तो यह है अमृता शेरगिल। आंसर हो जाएगा अमृता शेरगिल ऑप्शन सी में, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, शाहजहां का ताज, शाहजहां का ताज का देखना, बुद्ध और सुजाता, कमल के पते पर अश्रुकण, वन सामग्री आदि किस चित्रकार की चर्चित कृतियां हैं? तो ये हैं अरविंद नाथ ठाकुर, अरविंद नाथ ठाकुर याद रखना है। नेक्स्ट देखते हैं, उमा की तपस्या, शिव पार्वती, बसंत प्रणाम आदि किस प्रतिभाशाली चित्रकार की उत्कृष्ट कृतियां हैं? तो फ्रेंड्स ये है नंदलाल बोस की। आंसर होगा option A. Next question, Kangra चित्रकला शैली में किस प्रकार के चित्रों का की प्रधानता रहती है? कांगड़ा चित्रकला शैली की बात हो रही है तो इसमें क्या रहता है कि पौराणिक कथाओं एवं रीतिकालीन नायक नायिकाओं का क्या रहता है कि इसकी जो चित्र कला शैली है इसका, इसके चित्रों का प्रधानता रहती है। तो ऑप्शन ए के साथ हम जा रहे हैं। नेक्स्ट, सुप्रसिद्ध एक शैली का नाम दिया हुआ है बनी ठनी, ये बताना है ये किस शैली पर आधारित है। तो बनी ठनी एक शैली का नाम है जो कि किशनगढ़ शैली पे आधारित है, तो आंसर हो जाएगा किशनगढ़ शैली। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट मार्क कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, पहाड़ी स्कूल, राजपूत स्कूल, मुगल स्कूल और कांगड़ा स्कूल निम्न में से किस कला के विभिन्न शैलियों को दर्शाते हैं? तो देखो आंसर हो जाएगा चित्रकला, ऑप्शन बी के साथ हम जा रहे हैं चित्रकला। तो देखो इसी के साथ 60 प्लस क्वेश्चन को बहुत ही कम समय में हमने कर लिया है। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, जितना हो सके आप वीडियो को शेयर कीजिए, और आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकॉन आपको दिखाई दे रहा होगा बगल में, जिस पर क्लिक कर ले ताकि जो भी हम वीडियो डालें उसके नोटिफिकेशन आपको ईजीली मिल सके। Thank you for watching this video.